और ट्रेड्स लेना शुरू करते हैं आज की। गुड मॉर्निंग गावा सर, बताइए आपका quick single.
Good morning. I think stock मैं चुना है जिससे कल आपने जिक्र किया था, एचडीएफसी बैंक ट्रेड करा है 1752 पर, स्टॉप होगा 1740, टारगेट 1800 की तरफ जा रहा है। Matter of time HDFC.
H D F C bank meanwhile A U अब पाँच परसेंट ऊपर हो गया है और शायद ये जैसे उस दिन सिटी यूनियन बैंक भागा था, यू नेवर नो जिस तरीके का मूव इसमें आना शुरू हुआ है अब, आ, बड़े मूव यहाँ पर आपको आते हुए दिखाई दे। रचना जी, आपने क्या पिक किया Quick Singles में?
जी, मेरी तरफ से हिंद यूनिलीवर में शॉर्ट रहेगा। हिंद यूनिलीवर में ये रुकावट नहीं आएगी ये फॉल में, और मेरे हिसाब से ये और डाउन जाना चाहिए। 25 670 के करीब है ये, इसमें 2550 एंड 2530 के टारगेट्स रख सकते हैं। अपसाइड पे एसएल होना चाहिए 2590 पे।
ओके, एच आपका बाय है टू, नहीं सॉरी सॉरी माफ़ कीजिएगा, मैं शब्दों के लिए अपनी माफ़ी चाहूँगा, सेल, इट्स सेल और टू फाइव सिक्स सिक्स पर शिवांगी शारदा जुड़ चुके हैं। शिवांगी गुड मॉर्निंग, आपका ट्रेड इस वक्त का?
जी बिल्कुल, वेरी गुड मॉर्निंग। मेरी पसंदीदा काउंटर जो है वो ट्रेंट है। स्टॉक ने एक काफ़ी अच्छी तरह से सपोर्ट लिया है एक की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से डेली फ्रेम में। आरएसआई भी टर्न होते हुए दिख रहा है इस स्टॉक में। और कल के सेशन में हमने देखा है कि अच्छी खासी यहाँ पे यू नो लॉन्ग्स बिल्टअप होनी शुरू हो गई है एक नेगेशन के बाद, तो काफ़ी पॉजिटिव लग रहा है ये स्टॉक और नेक्स्ट तैयारी कर रहा है 78 75 के टारगेट्स के लिए, तो यहाँ पे खरीदारी की सलाह रहेगी और 74 20 के एक स्टॉप के साथ।
ओके, ट्रेंट आपका एक बिग टिकट साइज स्टॉक आपने पिक किया है। मानस आपका ट्रेड?
तो देखिए वीरेंद्र जी, एसबीआई लाइफ में बिकवाली करने की राय रहेगी। अगर आप पैटर्न देखें तो स्टॉक ने कंसोलिडेशन के बाद फ्रेश ब्रेकडाउन दिया है कि 200 डे मूविंग एवरेज की तरफ बढ़ रहा है। तो एसबीआई लाइफ में बिकवाली करनी है, इसके फ्यूचर में बिकवाली करेंगे। 1632 के प्राइस चल रहे हैं, इसमें आपको स्टॉप लॉस लगाना है 1666 का। 1666 के स्टॉप लॉस से बिकवाली करेंगे और 1570, 1570 के टारगेट सेट करेंगे। अगर चाहे तो 1640 का पुट ऑप्शन ले सकते हैं। अट्ठाईस उनतीस रुपए पे ट्रेड हो रहा है, वहां पर खरीदारी करेंगे नाइनटीन रुपीज के स्टॉप लॉस से सेवेंटी फाइव रुपीज के टारगेट के।
मीनवाइल हिंदुस्तान यूनिलीवर अब Nifty का टॉप लूजर और किस तरीके से गिर रहा है। और देखिए अगेन मैं कहूँगा कि मैं सरप्राइज हूँ क्योंकि market की पोजीशनिंग जिस हिसाब से थी इतनी वीकनेस शायद बनती नहीं थी। पूरा हर कोई यहाँ पर ऑलमोस्ट शॉर्ट पोजीशन लेकर गया था, उसके बाद भी स्टॉक चल रहा है लेकिन गिर रहा है। लेकिन खैर ये market है, चार साढ़े चार परसेंट स्टॉक इस समय नीचे आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। आ, एक आ, अच्छा ट्रेड्स पूरी करते हैं। आ, सॉरी अमित जी, अमित जी आपकी ट्रेड क्या रहेगी इस समय की?
जी अनु जी, मेरी इस समय की ट्रेड रहेगी HCL take. HCL take अपने की मूविंग एवरेजेस के ऊपर ट्रेड कर और काफी अच्छा इसने स्टार्ट दिया। कल का भी प्राइस एक्शन और वॉल्यूम्स काफी पॉजिटिव थे। 1858 का कैश में से इसका प्राइस है, स्टॉप लॉस लगभग रहेगा 1835 रुपीस का और टारगेट्स रहेंगे 1880 एंड 1900 रुपीस के एचसीएल टेक पे।
बैती जी, आपने क्या ट्रेड लिया?
अनुज जी, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज में खरीदारी की सलाह रहेगी। थोड़ा सा रनअप आज जरूर आ चुका है खुलने के बाद, स्ट्रॉन्ग अच्छा रिएक्शन दिया है स्टॉक्स ने अपने नंबर्स पे, और जिस हिसाब से प्लेसमेंट है हमें लग रहा है ट्वेंटी डेमा के ऊपर ये आज अच्छे से सस्टेन करेगा। तो इकतीस सौ तीस का स्टॉप लॉस लगाकर खरीदारी की सलाह है, बत्तीस सौ तीस के पहले टारगेट और तैंतीस सौ के दूसरे टारगेट के लिए।
ओके, राजेश सतपुते जी आपका ट्रेड?
वीरेन जी, मुझे रियल एस्टेट स्पेस अच्छा लगता है। डीएलएफ देखिए, ओबेरॉय देखिए, यहाँ पे मोमेंटम अच्छा आ रहा है, तो डीएलएफ को मैं पिक करूंगा क्योंकि यहाँ पे जगह बन रही है। So at a level of 816, 817, it's a buy in DLF, it's a contra call. Stop loss जो रहेगा वो रहेगा करीबन 805 का। मेरे हिसाब से जिसका स्विंग मिलना चाहिए करीबन 840 टू 850, तो एक अच्छा मूव मुझे लगता है डीएलएफ में मिलेगा।
ओके, और डीएलएफ की बात होगी, एक बार नवीन फ्लोरीन लेकर आइए ज़रा। नवीन फ्लोरीन के कल नंबर्स आए थे और थोड़े से नंबर्स शायद market को पसंद आया, जो भी है पाँच परसेंट इस समय स्टॉक ऊपर है। उसके अलावा एबीबी, कल एबीबी में काफ़ी सेलिंग प्रेशर था, आज यहाँ पर थोड़ी सी रिकवरी आ रही है। आ, लेकिन मेरे लिए आज का अब तक का स्टॉक ऑफ द मॉर्निंग रहेगा गोदरेज प्रॉपर्टीज़, अब चार परसेंट ऊपर, अच्छे मूव यहाँ पर कल के नंबर्स के बाद। और उसके अलावा कुछ फार्मा स्टॉक्स में जैसे सिप्ला में अच्छा मोमेंटम आ रहा है। market अभी भी ठीक ठाक है, मिड कैप में अच्छी खासी ब्रेड्थ है इस समय। पिडिलाइट अर्निंग्स पर अच्छी रिएक्शन दे रहा है इस समय, लेकिन सिर्फ एक लीवर को छोड़ दें, लीवर लगातार लो पे लो बना रहा है, अब साढ़े चार परसेंट नीचे इस समय लीवर आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। आ, और क्या है, हिंडाल्को बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आज करीब करीब पाँच साढ़े पाँच परसेंट नीचे stock. S R F, S R F कल अर्निंग्स कॉन कॉल के बाद आई थिंक आज सुबह एक दो डाउनग्रेड्स आए थे, कल क्लोजिंग में बात हुई थी एस आर एफ पर, लेकिन नीचे से हल्की सी रिकवरी इस समय स्टॉक में। आ, मानस, एक बार एस आर एफ और नवीन फ्लोरिन का कंपैरेटिव चार्ट देखिए, आज थोड़ा अजीब रिएक्शन है दोनों स्टॉक्स में, मतलब कंप्लीटली उलट रिएक्शन। कोई ट्रेड बन रहा है क्या यहाँ पर?
देखिए, एसआरएफ अवॉइड करना चाहिए। नवीन फ्लोरीन में आप नजर रख सकते हैं क्योंकि स्टॉक बिल्कुल 200 मूविंग एवरेज पे ट्रेड हो रहा है। तो अगर ये 3480 के ऊपर सस्टेन करना शुरू कर जाए तब बिल्कुल खरीदारी करनी है, पोजिशनल ट्रेड लेना चाहिए उस केस में। 3420 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करेंगे 3480 के ऊपर और टारगेट सेट करेंगे 3600 से लेकर 3625 के।
ओके, यहाँ पे एसआरएफ पर कल के नतीजों के बाद, कौन कॉल के बाद आज सिंक होता हुआ एक बार फिर से। मानस, मैं आपके पास एक बार फिर से ही आऊँगा क्योंकि आप ही का ये आई थिंक एनालिसिस किया हुआ स्टॉक है एम सिक्स एक बार फिर से थ्रस्ट जनरेट कर रहा है और अपने कल के क्लोज को बाइसेक्ट करके कल के हाई शेडो में ट्रेड करता हुआ। आपका टेक इस वक्त आज के लिए कोई ऑप्शन थॉट है क्या आपके पास?
बिल्कुल, देखिए कल भी इसको मैंने रिकमेंड किया था और आज भी मेरा समझ आज मॉर्निंग भी मैंने इसको रिकमेंड किया। I think at the money call option पे ही ध्यान देंगे तो 6700 का कॉल ऑप्शन एमसीएक्स का जो 141 के आसपास ट्रेड हो रहा है, वहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपको सेवेंटी नाइन रुपीज के नीचे लगाना पड़ेगा। स्टॉप लॉस बड़ा जरूर है, लेकिन टारगेट भी करीब करीब साढ़े तीन सौ रुपए या चार सौ रुपए तक के भी हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरह के पैटर्न है उससे ऐसा लग रहा है कि शायद एक फास्ट, एक शार्प अपमूव एमसीएक्स जरूर दिखा सकता है।
हम्म अच्छा, मीनवाइल अनुज, एक बड़ा इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन नहीं है market में। आप और मैं कल दोनों एक चीज़ पे बात कर रहे थे कि threat of violation of 100 day exponential moving average on Nifty bank. इस बार अब यहाँ पे शॉर्ट बटन प्रेस करने में अगर दिक्कत है तो वो है H D F C bank. H D F C bank again heading towards career high, F I S की सेलिंग, इस बार इसको बाय कौन कर रहा है? ये इंटरेस्टिंग है कि लोकल फंड्स बाय कर रहे हैं H D F C bank, ये डिफरेंट कॉम्बिनेशन है इस बार थोड़ा सा।
नहीं वीरू, इस हो सकता है एफ आई भी बाइंग कर रहे हो वापस, क्योंकि एडीआर का भी प्रीमियम वापस बढ़ना शुरू हो गया। ये देखिए जितनी एफ आई की सेलिंग होनी थी वो शायद शायद हो सकता हो चुकी हो। और एक चीज़ समझ लीजिए, इसमें H D F C bank ने इस बार नंबर्स की जो कमेंट्री थी उसमें दो चीज़ें निकल कर आई थी। पहली चीज़ तो ये कि वर्स्ट इज़ ओवर, ठीक है, मार्जिन के जो गिरने का सिलसिला था वो ख़त्म हो गया था। दूसरी चीज़ जो निकल कर आई थी, H D F C bank में जो पिछले एक साल में स्लो डाउन आया था, अब लग रहा है कि वो प्रूडेंट मूव था, क्योंकि वो उन्होंने स्लो डाउन कहाँ करा था, अनसिक्योर्ड लोन्स में। अब सारा का सारा प्रेशर इकोनॉमी में कहाँ आ रहा है, अनसिक्योर्ड लोन्स पे आ रहा है ना, आरबीआई के भी वहीं पर स्टेटमेंट्स आ रही हैं और जो बाकी प्रेशर है वो भी वहीं पर आ रहा है। तो वो हो सकता है कि एक जो उन्होंने प्रूडेंट स्टेप उठाया था उसका एक फ़ायदा मिल रहा है। और ये हमारी बात हुई थी कि ये स्टॉक अब शायद market को सपोर्ट करे और इवन लाइफ हाई की तरफ भी बढ़े अगर, तो हैरानी नहीं होनी चाहिए। इसका असली टेस्ट वहीं पर होगा 1790, 1794 पर। लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पर वीरू अब शायद थोड़ी सी एफ आई बाइंग भी शुरू हुई है। अब ऑब्वियसली एफ आई की ओवरऑल लार्ज सेलिंग है तो बाकी स्टॉक्स में भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर तो क्लियर कट साइंस हैं कि लोअर लेवल पर शानदार बाइंग हुई है यहाँ पर पिछले कुछ दिनों में।